नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपके साथ तमन्ना और आप देख रहे हैं OKCREDIT दोस्तों अगर आप इस दोरान कोई बिजनस शिरू करने की सोच रहे हैं तो हमारे पास आपके लिए एक बहुत ही अच्छा विकल्प है और वो विकल्प है आधार कार्ट की फ्रेंचाइजी का जी हां आप आधार कार्ट की फ्रेंचाइजी लेकर अपने लिए एक अच्छा सा बिजनस शिरू कर सकते हैं लेकिन सवाल आपके जहन में यह आ रहा होगा कि आखरकार आधार कार्ट की फ्रेंचाइजी ली कैसे जा सकती है इसका पूरा प्रोसेस क्या है तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे दरसल आधार कार्ट की जो फ्रेंचाइजी है उसको लेने के लिए आपको एक लाइसें कर रहे हैं यह एक online exam है जो कि UIDAI certificate लेने के लिए देना होता है और जब आप इस exam को pass कर लेते हैं तो आपको आधार enrollment और biometric के लिए verification की जरूरत होती है अब आपको आधार काट केंद्र के लिए आवेदन करने के लिए common service center यानी CSC में खुद को और इसके लिए जिन मशीनों की जरूरत होती है उन सभी का registration कराना होता है इसके बाद आपको केंद्रद्वारा मानिता प्राप्त होगी और फिर आप ये center खोल सकते हैं तो चलिए तो कैसे center खोला जा सकता है ये तो आपको पता चल गया लेकिन आभी ये जाने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार license कैसे मिलेगा सबसे बहले NSEIT की website पर जाना है इसका link आपको description box में दिया गया है यहाँ पर आप create new user पर click करें अब एक XML file open हो जाएगी इसका इस्तिमाल आपको उपर बताएगे ज़भा पर करना है अब आपको share code enter करने के लिए कहा जाएगा XM file और share code के लिए आप आधार की website https resident.uidai.gov.in offline KYC पर जाकर अपना offline e-adhaar डाउनलोड करें यह link भी आपको description में दे दिया गया है यहाँ से जो आप download करेंगे तो XML file और share code दोनों download हो जाएगे इसका इस्तिमाल आपको उपर बताएगई जगहा पर करना है अब एक और form आएगा जिसमें आपको कुछ personal जानकारी देनी है इस form को submit करने के बाद आपके mobile number और email ID पर user ID और password आ जाएगे इनसे आप आधार testing and certification के portal पर login कर पाएंगे इसके बाद continue के button पर click करें अब आपके सामने एक form आएगा जिसमें मांगी गई जानकारी सही सही भरें इस form को भरने के बाद आपको अपना photo और signature अप्लोड करना है अब आपको preview का option दिखाई देगा इसमें आराम से देखें कि आपने form में चुचानकारी दी है वो पूरी तरह सही है या नहीं अब declaration box पर टिक लगा कर proceed to submit form पर क्लिक करें इस तरह से आपका अधारकार्ट सेंटर खोलने के लिए आविश्यक license के लिए आवेदन हो जाएगा और क्योंकि अब सरकार ने आधारकार के franchise free में देने का फैसला किया है तो ऐसे मैं आपको किसी तरह से कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा कोई hidden charges के लिए नहीं है अब license के लिए कैसे आवेदन करना है ये तो हमने आपको बता दिया लेकिन सफर यहीं खत्म नहीं होता है अब बारी आती है कि UITAI का exam देने के लिए क्या क्या करना होगा आपको बता दें कि जब आप आवेदन कर देंगे इसके बाद 24-36 घंटे तक आप इसमें login ना करें और ये समय निकल जाने के बाद इसमें आप login करें यहां आपको exam की जानकारी दी जाएगी सबसे पहले अब book center पर click कर अपने pass के center के नाम पर click कर दें सेंटर के साथ ही आप अपने हिसाब से date और time भी चूज करने और उसके बाद उसी समय में आपको यह exam देना होगा exam में बैठने के लिए admit card भी आपको यहीं से मिल जाएगा अब बस और कुछ नहीं exam pass करना है और exam pass करने के बाद आपको license भी मिल जाएगा और हाँ आपका नया business भी शुरू हो जाएगा लेकिन business जब भी शुरू करेंगे हमें आप जरूर comment box में बताएंगे और हमारा शुक्री आदा करना बिलकुल मत भूलिएगा comment box पर किसी भी तरह की information आपको चाहिए कोई भी आपको topic पर कोई problem है या तर कोई doubt है तो आप comment box पर लिख सकते हैं like कीजे, subscribe कीजे, bell icon टाप बटन दबाईए, बाई आपके business का सच्चा साथी